नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं Jyotish Zara Hat Ke, आपके साथ मैं हूं आपका एस्ट्रो फ्रेंड संतोष संतोषी। आज हम बताएंगे लग्नेश वाला राहु। बाप रे बाप, लग्नेश वाला राहु है क्या? ये बला, यह बला ही क्या है, ये समझना बहुत अनिवार्य है। अब चूंकि आप लोग ज्योतिष विज्ञान में रुचि रखते हैं तो आप इसके चार छह पहलू जरूर समझने की कोशिश करिए। किताबों में यह एंगल कोई बता ही नहीं सकता है, क्योंकि किताब रास्ता दिखा सकते हैं, मंजिल थोड़ी ना पहुंचाते हैं। एक ही सूत्र है क्या? नहीं, बड़ी सारी चीजें होती हैं। लग्नेश राहु विद्यार्थी जीवन में अलग फल देता है, दाम्पत्य जीवन में अलग फल देता है। दोनों एक कैसे हो सकता है? आपने फिक्स कर दिया लग्नेश और राहु होंगे तो ये, ये होगा, आपने फिक्स कर दिया। हाउ, कैसे? हम इसलिए आपको एक अलग ज्योतिष समझाना चाहते हैं। ज्योतिष कोई सिखा नहीं सकता, ज्योतिष को सिर्फ समझा जा सकता है, ज्योतिष को सीखा नहीं जा सकता। बहुत बारीक अंतर है, बहुत बारीक अंतर है। यह जब आप समझ लेंगे तो आप कुछ अलग तरह की चीजों को प्राप्त कर लेंगे। बहुत ढंग से समझिएगा, लग्नेश और राहु, बाप रे बाप। अब अगर हम पढ़ाई की बात करें तो लग्नेश और राहु डाइवर्ट करता है। लग्न का स्वामी राहु के साथ कहीं से भी अगर संबंध बनाए तो ऐसे व्यक्ति का सबसे बड़ी चीज की कंसंट्रेशन हिल जाता है, जो कि विद्यार्थी जीवन के लिए आत्मा है, आपकी एकाग्रता।
तो राहु विद्या अध्ययन की एकाग्रता अर्थात आत्मा को ग्रसित कर लेता है। लग्नेश में आत्मा का प्रभाव लगभग मोर देन सिक्सटी परसेंट होता है। बाकी चालीस प्रतिशत कहाँ जाता है? सूर्य के पास, जो स्वतः आत्मा का कारक होता है। समझिएगा ज्योतिष की गहराई को। तो लग्नेश प्रभावित हो, देखिए राहु किसी की भी ग्रह के साथ अच्छा तो हो ही नहीं सकता, ये आप गांठ बांध लीजिए। अच्छा आप समझ लें, ये आपकी बुद्धिमत्ता है, आपका पंचमेश का बलवान होना है, आपके अष्टमेश और पंचमेश की मित्र होने की पर ही ऐसा आप सोच सकते हैं, वो विषय अलग है। लेकिन राहु प्रथम दृष्टिया जिसको भी पकड़ा उसकी तो बजा ही देता है चारों तरफ से। तो एकाग्रता को छीन लेता है शिक्षा जीवन में, विद्यार्थी जीवन में लग्नेश और राहु का ये फल होता है। और भी बहुत सारी चीजें हैं। आपका पढ़ने के दौरान कहीं अफेयर होकर ब्रेकअप होना, वो भी राहु का बहुत बड़ा उसमें योगदान होता है। While studying when you got a breakup just only because of Rahu. बहुत अलग एंगल से बता रहा हूं मैं। वाइल स्टडीइंग, काम करते समय किसी के साथ ब्रेकअप होने में किसका हाथ होता है? दशमेश और पंचमेश का, देख लीजिएगा, चैलेंज है। तो कार्य क्षेत्र में लग्नेश और राहु का दोष अगर कहीं आता है तो जब आप बॉस का विरोध करते हैं, ध्यान दीजिएगा, वो है लग्नेश और राहु। अगर आपके अंदर यह भाव है कि बॉस को तुरंत आप टोकते हैं या अपनी राय देने लग जाते हैं या बॉस के, बॉस के निर्णयों में जिनको कमी दिखने लग जाती है, वो लग्नेश और राहु होता है। परिवार में कहाँ है लग्नेश और राहु? परिवार माने कि भाई बहन, माता पिता, पत्नी बच्चे आदि। परिवार में कहाँ है लग्नेश और राहु? आपका जो बहुत करीबी हो, ध्यान दीजिएगा, जिसके साथ आप हर एक अपने राज शेयर करते हो, आपकी माँ, बहन, पत्नी, पति, बच्चे, कोई भी हो सकता है जिससे आप अपना हर राज शेयर करते हो, आपका दोस्त, मतलब उतना कोई अगर आपके करीब है तो उस रिश्ते में आग लगाने का काम जो होता है ना, वो लग्नेश और राहु होता है। तो आपके किसी भी रिश्ते में आग लगाकर, मतलब किसी के द्वारा भड़कवा कर तीसरा अगर कोई एंट्री मारता है और उस एंट्री की वजह से आप सेपरेट हो जाते हैं, वो लग्नेश और राहु है। ये हम एग्जाम्पल दे रहे हैं बहुत प्यार से, एक एक जगह का हमने उठाया है। एक रिश्ता होता है बच्चों के साथ माता पिता का। अब अगर आप बच्चे हैं और आपके मम्मी पापा को आप पर भरोसा नहीं है, तो यह काम राहु का है। राहु के कारण माता पिता आप पर भरोसा नहीं कर पाते और राहु के ही कारण आप माता पिता पे भरोसा नहीं कर पाते। ध्यान दीजिएगा, वहां पर भी यही है, वहां पर भी यही है। That means भरोसे का तोड़ना माता पिता से और बच्चों से राहु है, लग्नेश और राहु है। और अंतिम बात, लग्नेश और राहु मृत्यु को आसान नहीं करते, याद रखिएगा। लग्नेश और राहु दुर्गति दे सकते हैं, अकाल मृत्यु की तरफ ले जाते हैं। लाइक मर्डर, एक्सीडेंट, सुसाइड, ये सब। समय रहते लग्नेश और राहु की शांति करानी चाहिए। कैसे होती है, क्या होता है, ये सब विस्तार का समय है। अगर किसी के जन्मांक में इस प्रकार का दोष हो तो एक बार nine nine one zero two nine one eight five zero पर कॉल करके देखिएगा। लग्नेश और राहु की शांति संभव है। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग के इस प्यार के लिए। फिलहाल हमें अनुमति दीजिएगा। आप प्रसन्न रहें, लग्नेश राहु से लड़ें, हारे नहीं। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।